नमस्ते विद्यार्थियों, चूँकि पिछले वीडियो में हम हिंदी काव्य शास्त्र के विषय काव्य रस पर चर्चा कर रहे थे, जिसके अंतर्गत हमने रस की परिभाषा और उसके अवयवों पर चर्चा की थी। आज हम उसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए अपनी कक्षा शुरू करेंगे। तो आइए आज की कक्षा शुरू करते हैं। आज हम रस के अंतर्गत उसके दूसरे प्रमुख अवयव विभाव का अध्ययन करेंगे। विभाव यानी कि कारण। विभाव का अर्थ ही होता है कारण, यानी जिन प्रमुख कारणों से, जिन प्रमुख कारणों से स्थायी भाव मन में जागृत अथवा उद्दीप्त होते हैं, उन्हें विभाव कहा जाता है। विभाव रस की उत्पत्ति में आधारभूत माने जाते हैं, यानी कि जिन प्रमुख कारणों से स्थायी भाव मन में जागृत होता है, स्थायी भाव जो कि हमने पहले पढ़े थे ना पिछले वीडियो में, जैसे रति है, हास है, शोक है, क्रोध, उत्साह है, भय, विस्मय, ये जो स्थायी भाव है ये जिन कारणों से उद्दीप्त होते हैं, ये हमेशा उद्दीप्त हुए थोड़ी रहते हैं हृदय में, ये कभी-कभी उद्दीप्त होते हैं किसी कारण विशेष के कारण, किसी कारण के कारण, कारण की की वजह से उद्दीप्त होते हैं। तो जो कारण है वो किसमें आ जाएगा? विभाव में आ जाएगा। जो उन स्थायी भावों को उद्दीप्त करने का कारण होता है वो कारण विभाव कहा जाता है। ठीक है, तो जिन प्रमुख कारणों से, जिन प्रमुख कारणों से स्थायी भाव उद्दीप्त होता है, जिन प्रमुख कारणों से स्थायी भाव उद्दीप्त होता है, मन में जागृत होता है, उसे विभाव कहा जाता है। विभाव रस की उत्पत्ति में आधारभूत माने जाते हैं, यानी कि कारण ही तो होता है आधारभूत कि स्थायी भाव किस कारण से उदित होते हैं, तो वो कारण ही तो मेन होता है, तो इसलिए विभाव जो है वो रस की उत्पत्ति में आधारभूत माने जाते हैं। विभाव के आगे देखिए, विभाव के दो भेद हैं, एक है आलंबन विभाव और दूसरा है उद्दीपन विभाव। आलंबन विभाव देखिए, भावों का उद्गम जिस कारण से होता है वह आलंबन कहलाता है। भावों का उद्गम, भावों का उद्गम जिस कारण से होता है वह आलंबन कहलाता है, यानी कि जिस मुख्य भाव या वस्तु के कारण भावों का उद्गम होता है, भाव जो कि हम पहले पढ़ चुके हैं, हास, शोक, क्रोध, उत्साह, ये जो भाव हैं वो किस कारण से हृदय में उत्पन्न हो रहे हैं, वो कारण क्या कहलाएगा? आलंबन विभाव, आलंबन विभाव कहलाएगा। ठीक है, जैसे विषय है, अब इसके दो भेद होते हैं, आलंबन विभाव के दो भेद होते हैं, विषय और आश्रय। ठीक है, तो जिस पात्र के लिए भाव जागृत होता है वह पात्र विषय कहलाएगा, और जिस पात्र में भाव जागृत होते हैं वह आश्रय कहलाएगा। जैसे मान लीजिए सीता और राम जब पुष्प वाटिका में मिलते हैं तो सी राम के सौंदर्य को देखकर सीता के मन में प्रेम भाव जागृत होता है, प्रेम स्थायी भाव है ना, रति स्थायी भाव, प्रेम सॉरी रति या प्रेम जो भी है, रति स्थायी भाव जागृत होता है। सीता के हृदय में राम को देख करके रति स्थायी भाव जागृत होता है। तो यहाँ पर रति स्थायी भाव था, पहले से विद्यमान था, लेकिन वो जागृत कब हुआ? राम को देख करके, है ना। तो कारण क्या हो गया? राम, राम का सौंदर्य। तो राम और जो है वो राम का सौंदर्य जो है वो क्या हो गया? आलंबन विभाव हो गया। यहाँ पर यही कहने का मतलब है कि भावों का उद्गम जिस कारण से होता है वह आलंबन कहलाता है। तो यहाँ पर आलंबन कौन हो गए? राम हो गए, क्योंकि राम के कारण ही सीता के हृदय में रति स्थायी भाव जागृत हुआ है, इसलिए राम क्या हो गए? आलंबन हो गए। अब आलंबन के क्या होते हैं? दो भेद होते हैं, एक होता है विषय और एक होता है आश्रय। विषय विषय वही होता है जो आलंबन होता है, वही विषय होता है, ठीक है। इसे बस अलग से ऐसे लिख दिया है मैंने, लेकिन जो आलंबन होता है वही विषय होता है। यानी कि मान लो जैसे जिस पात्र के लिए भाव जागृत होते हैं वह पात्र विषय कहलाएगा। मतलब इसमें राम के लिए पात्र, जिस पात्र के लिए जागृत हुए हैं तो राम जो है वो इसमें पात्र हो गए, राम के लिए जागृत हुए हैं ना सीता के मन में भाव, तो इसलिए राम क्या हो गए यहाँ पर? विषय होंगे, ठीक है। जिस पात्र के लिए भाव जागृत होते हैं वह पात्र विषय कहलाएगा, और आश्रय जिस पात्र में भाव जागृत होते हैं वह आश्रय कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन से पात्र में भाव जागृत हुआ है? रति स्थायी भाव कौन से पात्र में जागृत हुआ है? सीता में हुआ है ना, तो सीता क्या हो जाएगी? आश्रय। और विषय क्या है इसका? राम। राम का आ, मतलब राम को देख करके सीता के मन में रति स्थायी भाव जागृत हुआ, इसलिए राम क्या हो गए? विषय हो गए, या राम क्या हो गए? आलंबन हो गए। और आश्रय जिस पात्र के मन में भाव जागृत होते हैं वह आश्रय कहलाएगा। तो यही मैंने ऊपर बताया है कि आलंबन विभाव, यहाँ पर लिखा है कि आलंबन विभाव और इसके दो उपभेद होते हैं, विषय और आश्रय। ठीक है। जिन प्रमुख कारणों से स्थायी भाव मन में जागृत होता है या उद्दीप्त होते हैं उन्हें विभाव कहा जाता है। और आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। आलंबन विभाव जिन कारणों से उत्पन्न होता है स्थायी भाव वह आलंबन है। इसके दो उपभेद मान लो, विषय और आश्रय। अगला है उद्दीपन विभाव। उद्दीपन नाम से पता चल रहा है, उद्दीप्त कर देना, है ना। उद्दीप्त कर देना मतलब बढ़ा देना, यानी कि सीता के मन में भाव कौन सा जागृत हुआ था? रति स्थायी भाव जागृत हुआ था। अब इस स्थायी भाव को जो और भी अधिक बढ़ा देता है, स्थायी भाव तो जागृत हो गया था, किसको देख करके? राम के सौंदर्य को देख करके। तो राम इसमें क्या हो गए? आलंबन हो गए। और सीता क्या हो गई? आश्रय हो गई। सीता के मन में भाव कौन सा जागृत हुआ था? रति स्थायी भाव जागृत हुआ था। अब रति स्थायी भाव को बढ़ाने वाला जो भी कारण है, उस स्थायी भाव को बढ़ाने वाला जो भी कारण है वह किसके अंतर्गत आएगा? उद्दीपन विभाव के अंतर्गत आएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पर यही लिखा हुआ है कि जो जागृत हुए स्थायी भाव को, यहाँ पे भूल से मैंने मनोविकार लिख दिया, बट आप स्थायी भाव समझिए, जो जागृत हुए स्थायी भाव को प्रदीप्त कर देता है या उत्तेजित कर देता है या और भी अधिक बढ़ा देता है, वह उद्दीपन विभाव है। ठीक है, उद्दीप्त कर देता है, यानी कि जागृत तो हुआ है लेकिन उसे और भी अधिक बढ़ा देता है, तो वो क्या कहलाता है, उद्दीप्त कर देता है, उत्तेजित कर देता है उस भाव को, तो वह क्या है, उद्दीपन विभाव है। जैसे मान लो अभी मैंने बताया था, जैसे मान लो संयोग श्रृंगार रस के उदाहरण में अभी मैंने जो बताया, राम और सीता का मिलन का जो वर्णन बताया मैंने, तो उसमें क्या होती है, जैसे आसपास का जो पुष्प वाटिका है, चांदनी रात है, नदी का तट है, एकांत है एकदम से, तो ये जो चीज़ें हैं, ये जो बाहरी वातावरण है, ये उस स्थायी भाव को और भी अधिक बढ़ा रहा है। इसलिए जो बाहरी वातावरण जो है ये किसके अंतर्गत आएगा, उद्दीपन विभाव के अंतर्गत आएगा। ठीक है, जैसे मान लो एक और उदाहरण यहाँ पे है, अखिल भुवन चर अचर जग हरि मुख में लखी मातु, अखिल भुवन चर अचर जग हरि मुख में लखी मातु, चकित भई गदगद वचन विकसित दृग पुलकातु। यानी कि ये जो पद्यांश है, ये आपको भी, ये वो वर्णन है, वो प्रसंग है जब माता यशोदा अपने पुत्र श्री कृष्ण के मुख में चर अचर जगत को देख करके और क्या हो जाती है, आश्चर्यचकित हो जाती है, है ना। जब मुख में संपूर्ण संसार उनको श्री कृष्ण के मुख में दिखाई पड़ता है तो माता यशोदा विस्मित हो जाती है, आश्चर्यचकित हो जाती है। तो यहाँ पर माता यशोदा के हृदय में कौन सा भाव जागृत हुआ, स्थायी भाव कौन सा जागृत हुआ, विस्मय का, आश्चर्य का स्थायी भाव जागृत हुआ, है ना। पहले से विद्यमान था भाव तो, भाव तो ये पहले से विद्यमान होते हैं, लेकिन भाव तो ये पहले से विद्यमान था, लेकिन जागृत कब हुआ, जब उन्होंने श्री कृष्ण के मुख में उस चर अचर जगत को देखा, तो वो देख करके, वो दृश्य देख करके उनके मन में पहले से विद्यमान जो स्थायी भाव था वो जागृत हुआ। कौन सा स्थायी भाव जागृत हुआ, विस्मय, आश्चर्य का, है ना। तो इसलिए यहाँ पे स्थायी भाव कौन सा हो गया, इसमें स्थायी भाव हो गया विस्मय का, विस्मय का स्थायी भाव हो गया। और विस्मय जो स्थायी भाव है कौन से रस का है, अद्भुत रस का है। तो इसमें रस कौन सा हो गया, अद्भुत रस हो गया। ठीक है, तो जो ऊपर जो पद्यांश है वो कौन से रस का उदाहरण है, अद्भुत रस का उदाहरण है। इसमें स्थायी भाव कौन सा है, विस्मय या आश्चर्य, क्योंकि माता सीता, माता यशोदा के हृदय में श्री कृष्ण के मुख को देख करके, श्री कृष्ण के मुख के दृश्य को देख करके जो आश्चर्य का भाव जागृत होता है, जो आश्चर्य का विस्मय का स्थायी भाव जागृत होता है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर अद्भुत रस है और स्थायी भाव हो गया विस्मय। और आलंबन देखिए क्या हो जाएगा, कृष्ण, कृष्ण का मुख जो है वो आलंबन हो जाएगा। कृष्ण भी हो सकता है, कृष्ण का मुख भी हो सकता है आलंबन, क्योंकि कृष्ण के मुख में जो चर अचर जगत था उसको देखकर ही तो माता यशोदा के हृदय में आश्चर्य का भाव जागृत हुआ। तो यहाँ पर कृष्ण का मुख जो है वो क्या हो जाएगा? आलंबन हो जाएगा या विषय हो जाएगा। और आश्रय किसके हृदय में स्थायी भाव जागृत हुआ था? जो ये जो स्थायी भाव है, ये जो विस्मय का स्थायी भाव है, ये किसके हृदय में जागृत हुआ था? यशोदा के हृदय में जागृत हुआ था, इसलिए यशोदा क्या हो गई? आश्रय हो गई। ठीक है, तो ये हो गया आलंबन कृष्ण का मुख और आश्रय होगी माता यशोदा। और उद्दीपन देखिए, मुख में अखिल भुवन और चर अचर प्राणियों का दिखाई देना, ये सब क्या होंगे? उद्दीपन, ये बढ़ावा दे रहे हैं उस स्थायी भाव को। विस्मय आश्चर्य का जो स्थायी भाव है जो माता यशोदा के हृदय में जागृत हुआ है, तो माता यशोदा के हृदय में जागृत होने के कारण माता यशोदा क्या हो गई? आश्रय हो गई। और इस भाव को, ये जो विस्मय का भाव है, ये जो आश्चर्य का भाव है, इसे बढ़ावा कौन दे रहा है? ये किस लिए बढ़ रहा है? इस विस्मित क्यों और अधिक हो रही है? उसके मुख में, श्री कृष्ण के मुख में अखिल भुवन चर अचर प्राणियों को दिखाई देना, ये सब क्या है? आश्चर्य को और भी अधिक बढ़ा रहे हैं। तो ये किसके अंतर्गत आएंगे? उद्दीपन विभाव के अंतर्गत आएंगे। तो ठीक है, जो दूसरा अवयव है रस का, दूसरा प्रमुख अवयव है विभाव। विभाव मतलब कारण, जो कारण होते हैं स्थायी भाव को उद्दीप्त करने के जो कारण हैं, वो कारण क्या होते हैं? विभाव के अंतर्गत आते हैं। विभाव के दो भेद हैं, आलंबन और उद्दीपन। आलंबन जिस कारण से भाव उद्दीप्त होता है वो कारण आलंबन विभाव है, और उद्दीपन जो जागृत हुए भाव को और भी अधिक बढ़ा देता है वह उद्दीपन विभाव है। आज के लिए बस इतना ही। अगली कक्षा में हम रस के शेष बचे अवयवों का अध्ययन करेंगे।